ओके, सो जो वर्क अभी हम करने वाले हैं उसका नाम है आ, ये sonnet 1 है, इसका नाम है from fairest creatures we desire increase, है ना, कि जो जो सबसे लवली क्रिएचर्स होते हैं, जो बहुत ही ब्यूटीफुल क्रिएचर्स होते हैं, we expect, हम डिज़ायर करते हैं ये कि वो लोग इंक्रीज़ करें, वो लोग अपनी जो तादाद है, पॉपुलेशन है, वो बढ़ाए, है ना। और ये william shakespeare ने लिखा है। देखिए william shakespeare का जो ने अब तक 154 जो सोनेट्स लिखे हैं ना, उन्होंने 154 सोनेट्स लिखे हैं और उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज है ना। सो लाइक Sonnet नंबर 1 से लेकर Sonnet नंबर 17 को हम कहते हैं procreation Sonnet, है ना, because procreation sonnets के दौरान लाइक इनके अंदर ये लिखा गया है कि जो poet है, है ना, वो कह रहे हैं कि आप प्रोक्रिएट कीजिए, आप जो है आ, है ना, बच्चा पैदा कीजिए इन अ वे, है ना। Dedicated to mister W H, है ना। अब डब्ल्यू एच जो ये पर्सन है एम्बिग्यूटी में है, we exactly don't know कि वो कौन हो सकते हैं, we know options कि कौन कौन हो सकते हैं, बट अभी के लिए फॉर श्योरिटी will say वो मिस्टर डब्ल्यू एच है ना। अब उन्हें उनको ये डेडिकेट किया गया है और जो Sonnet है वो procreation Sonnet के अंदर आता है ना। ओके, हम स्टार्ट करते हैं। सो Sonnet का नाम देखिए कोई स्पेसिफिक नेम तो है नहीं, तो जो पहला लाइन है वही उसका नाम पड़ जाता है ना, from fairest creatures we desire increase. William Shakespeare ने लिखा है। अगर हम फॉर्म की बात करें तो ये एक Sonnet है, फोर्टीन लाइन्स का स्टैंजा है, है ना, फोर्टीन लाइन्स का, का पूरा poem है, quatrain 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 and then last में हमारे पास एक कपलेट आता है, है ना, fourteen lines, four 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 and then two. अगर हम इसके मीटर की बात करें तो ये इयम्बिक पेंटामीटर में लिखा गया है, जो कि यूजुअली shakespeare जो है इसी में लिखते थे, है ना। हम स्टार्ट करते हैं poem. देखिए poem स्टार्ट होता है <clears throat> from fairest creatures we desire increase, है ना, कि वो जो क्रिएचर्स है जो बहुत लवली है, फेयर है ना, फेयर मतलब ब्यूटीफुल है, लवली है, उन क्रिएचर्स से, उन लिविंग बीइंग से we desire कि हम चाहते हैं कि वो प्रोक्रिएट करें, वो अपनी जो तादाद है वो बढ़ाए, है ना। Because अगर वो अपनी तादाद बढ़ाएंगे तो, तो जो जो लवली चीज़ है, जो ब्यूटीफुल चीज़ें हैं, वो हमेशा रहेंगी, है ना, वो नेक्स्ट जनरेशन के थ्रू लिव करेगी, है ना। That thereby beauty's rose might never die, है ना। तो इस तरह से ना अगर वो प्रोक्रिएट करते रहेंगे, इसी because नश्वरीय है हम सब, है ना, मॉर्टल है, इवेंचुअली सबको मर जाना है, तो एक ही तरीका है, है ना, नेचर का वे है कि आप प्रोक्रिएट कीजिए आपके ताकि इवोल्यूशन में काम आए, है ना। सो बेसिकली यहाँ पे जो poet है वो कह रहे हैं कि ताकि जो आपका ब्यूटी है ना, आपके ब्यूटी का जो, आपके ब्यूटी का जो रोज़ है, जो आपका गुलाब है, वो कभी मरे ना, वो कभी ख़त्म ना हो, है ना, because आपके बच्चे में वो जिंदा रहेगा। But as the reaper, actually ये राइपर है, but as the riper should should by time decrease his tender hair might bear his memory. देखिए राइपर का ये एक एडजेक्टिव है इस पॉइंट पे, है ना, कंपेरेटिव एडजेक्टिव है ये, तो ये पे ये है मतलब पका हुआ फल है ना बेसिकली। तो as the riper should by time decrease, तो जो जो मोर पका हुआ फल है ना, जो फल ऑलरेडी लाइक मरने वाला है, तो बेसिकली यहाँ पे मीनिंग ये है जो फादर है ना, जो फादर है जब उनका टाइम हो जाएगा, है ना, जब उनका जो टाइम डिक्रीज हो जाएगा, मतलब वो मरने वाले होंगे, वो मर जाएंगे ना, बाई टाइम डिक्रीज वो ख़त्म हो जाएंगे, तो जो ओल्डर जनरेशन है वो मर जाएगा। His tender hair, तो उनका जो यंगर जनरेशन है, जो उनके बच्चे हैं, जो जिन जिनको उन्होंने पैदा किया है, है ना, वो माइट बियर हिज मेमोरी है ना। सो लाइक उनके अंदर इनकी जो मेमोरी है, इनकी जो ब्यूटी है वो ज़िंदा रहेगी। तो जो पहले चार लाइनें उसमें बेसिकली ये कहते हैं कि आप बच्चा पैदा कीजिए ताकि जो आपकी ब्यूटी है वो you know आगे बढ़ पाए ना, नेक्स्ट जनरेशन तक जा पाए। अब ये जो हमारे मिस्टर डब्ल्यू एच है उनको ये कुछ बोलने वाले हैं, वो ये कंप्लेन करते हैं, है ना, हमारे poet कंप्लेन करते हैं कि but thou contracted to thine own bright eyes feedest thy light's flame with self substantial fuel, है ना। देखिए कॉन्ट्रैक्टेड, जो कॉन्ट्रैक्टेड है, है, इसका मतलब होता है डिक्रीज करना साइज में ना, साइज में डिक्रीज करना। तो इसका मतलब देखिए बट तुम, है ना, बट दाओ मतलब बट तुम जो कि अपने ही ब्राइट आईज है ना, तुम अपने ही ब्यूटी में खोए हुए हो, है ना, अपने ही ब्राइट आईज में तुम मग्न हो, उसी के अंदर तुम लाइक यू नो हो। Contracted to thine own bright eyes मतलब तुम अपनी ही जो ब्यूटी है उसी के अंदर तुम हो, तुम ये नहीं सोच रहे हो कि मेरे बाद क्या होगा, है ना, ये जो ब्यूटी है जिंदा रहेगा कि नहीं, तुम अपनी ब्यूटी में ही खोए हुए हो, है ना। Feedest thy light's flame with self substantial fuel, है ना। देखिए फ्यूल का मतलब सब जानते हैं ना, फ्यूल का मतलब होता है तेल, है ना, फायरवुड आप कह सकते हैं। एंड नेक्स्ट is सब सेल्फ सब्सटेंशियल, है ना। देखिए सेल्फ सब्सटेंशियल का मतलब होता है ऑफ वंस ओन सब्सटेंस, है ना, आपका अपना सब्सटेंस है ना, आप जिस चीज़ से बने हुए हो। तो ये कह रहा है कि तुम अपनी ब्यूटी जो है उसको वेस्ट कर रहे हो इन अ वे, है ना, तुम उसको अपने ऊपर ही लगा रहे हो, है ना, अपने तक ही सीमित रख रहे हो, है ना। आप जो आप तुम्हारा लाइट का फ्लेम है, जो तुम्हारा ब्यूटी है, वो तुम पे ही खर्च हो रहा है ना, कहीं और नहीं जा रहा, किसी और तक नहीं पहुंचने वाला। सो बेसिकली ये लूसी की तरह है ना, आपको याद होगा अगर आप विलियम वर्ड्सवर्थ है ना, लूसी poem हमने किया था, जो लूसी है वो भी शी मूव्ड इन ऐसे ऐसे जगह पे रहती थी जहाँ पे कोई ज़्यादा लोग देखते नहीं थे ना, ज़्यादा लोग वहाँ पे थे ही नहीं। तो बिकॉज ज़्यादा लोगों ने उन्हें एक्सपीरियंस नहीं किया, ज़्यादा लोग उसकी ब्यूटी को जान नहीं पाए। सिमिलरली हमारे ये पर्सन है, ये पर्सन जो है ये अपने तक ही सीमित रख रहे हैं अपना ब्यूटी, एंड हेंस इनका जो ब्यूटी है वो आगे नहीं जाएगा। तो हमारे जो poet है वो यही कंप्लेन करते हैं ना। फिर वो कहते हैं making a famine where abundance lies, thyself thy foe to thy sweet self too cruel, है ना। एक सेकंड रुकिए, फोर लाइन्स ये रहे, फोर लाइन्स ये रहे, है ना। या तो फेमाइन का मतलब होता है भुखमरी, है ना। जब आपको पास खाने के लिए कुछ ना हो तो जो हालत क्रिएट होती है उसे हम बोलते हैं फेमाइन, है ना, जहाँ पे किसी के पास कुछ खाने के लिए नहीं है ना। तो making a famine, making a famine where abundance lies, abundance मतलब बहुत कुछ होना है ना। तो अभी आपके पास ब्यूटी, अभी आप ब्यूटीफुल हो, अभी आपके पास ब्यूटी है ना, सब कुछ है आपके पास ब्यूटी के नाम पे, है ना। और आप इसी जगह पे एक फेमाइन क्रिएट करने वाले हो, बिकॉज आप जो है ये बांटने नहीं वाले, आप नेक्स्ट जनरेशन पैदा नहीं करोगे और आप इवेंचुअली बूढ़े हो जाओगे, इवेंचुअली ये जो ब्यूटी है ये चला जाएगा, है ना, फेमाइन क्रिएट हो जाएगा, आपके पास और नहीं रहेगा, है ना, मतलब आप खत्म हो जाओगे तब वर्ल्ड को ये मिलेगा नहीं। सो वो कह रहे हैं कि आप फालतू में ही एक फेमाइन क्रिएट करने वाले हो जहाँ पे ऑलरेडी अबंडेंस इस पॉइंट पे लाई करती है ना, रहती है।
दाई सेल्फ दाई फो, तुम आप अपने खुद के ही है ना, आप अपने खुद के ही दुश्मन हो। फो मतलब दुश्मन है ना। दाई सेल्फ दाई फो, आप खुद ही अपने दुश्मन हो। To thy sweet self too cruel, और आप अपने आप के ऊपर ही बहुत क्रूअली बिहेव कर रहे हो ना। आप अपने, फॉर एग्जाम्पल यूजुअली आप अपने दुश्मन के ऊपर क्रूअल होते हो ना, लेकिन ये पर्सन अपना हित चाहता ही नहीं। अगर ये अपना हित चाहता तो ये प्रोक्रिएट करता है ना, अपनी ब्यूटी को बांटता, आगे लेके जाता, बट ये पर्सन अपने तक ही रख रहा है। सो ये कहा गया है कि ये जो पर्सन है ये अपने आप के ऊपर ही, अपनी जो स्वीट सेल्फ है, इस ब्यूटीफुल सोल के ऊपर ही ये, ये क्रूअल पंती कर रहा है, ये क्रूअल ट्रीटमेंट दे रहा है, है ना। अब आते हैं नेक्स्ट फोर लाइन्स पे। Thou that art now the world's fresh ornament and only herald to the gaudy spring, within thine own bud buriest thy content, and tender churl make sorry makest waste in niggarding, है ना। वो कहते हैं thou that art that are now, देखिए आर्ट है बट आप आर्ट समझिए, दाउ मतलब you, you the who are या that are now the world's fresh ornament, है ना। तुम जो अभी इस दुनिया के सबसे फ्रेश, फ्रेश मतलब बिल्कुल नए नए है ना, ब्यूटीफुल ऑर्नामेंट हो। देखिए ऑर्नामेंट होता है जो आप गले में पहनते हैं ना, ज्वेलरी आप पहनते हैं, तो उसी ज्वेलरी की बात करते हैं कि इस पॉइंट पे तुम इतने ब्यूटीफुल हो कि तुम नेचर के, तुम वर्ल्ड के, दुनिया के फ्रेश ऑर्नामेंट हो, फ्रेश ज्वेलरी हो, है ना, बहुत ब्यूटीफुल दिखने वाला ज्वेलरी हो, है ना। एंड ओनली हरल्ड, और तुम ओनली, देखिए हरल्ड का मतलब होता है ऑफिशियल पर्सन, है ना, ऑफिशियल पर्सन होता है, तो ओनली, आप ओनली ऑफिशियल पर्सन हो टू द गॉडी स्प्रिंग। देखिए गॉडी का मतलब होता है शोई या फिर फ्लैशी, है ना, जो दिखावा करता है। तो जो स्प्रिंग है जो इतना खूबसूरत दिखता है, तुम उसके रिप्रेजेंटेटिव हो, तुम उसके ओनली से रिप्रेजेंटेटिव हो, है ना, तुम इतने ब्यूटीफुल हो कि तुम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हो, है ना। Within thine own bud buriest thy content, लेकिन आपके अपने बड में ही, बड मतलब है ना वो जो फूल का छोटा वाला हिस्सा होता है ना, जो फूल बनने से पहले वो, वो एक बड होता है ना, वो एक you know छोटा सा लाइक एक बड है, वो बड़ा होकर कन्वर्ट होकर फूल होता है ना। सो वो जो बड है टाइनी बड, उसके अंदर ही तुम, मतलब जो तुम जो अभी टाइनी बड हो, बड़ी सही कंटेंट, मतलब अपने अंदर ही तुमने अपना सारा का सारा जो कंटेंट है उसको रख रखा है, जो तुम्हारा ब्यूटी है तुम आगे नहीं बढ़ा रहे हैं ना, अपने अंदर तक ही तुम सीमित रख रहे हो। एंड टेंडर चर्ल, देखिए चर्ल का मतलब होता है एक रूड या फिर एक मीन स्पिरिटेड पर्सन, है ना, ऐसा एक पर्सन जो मीन स्पिरिटेड हो या फिर बहुत रूड हो, है ना। एंड टेंडर चर्ल मेकिस्ट, मेकिस्ट मतलब मेकित या फिर मेक्स वेस्ट इन निगर्डिंग, है ना। देखिए निगर्डिंग होता है एक माइजर, है ना, माइजर मतलब एक ऐसा पर्सन जो पैसा लाइक जो मतलब जिसके उसके पास जो चीज़ है वो वो छोड़ता ही नहीं है ना, वो बिल्कुल उसका कंजूसी कर रहा है बेसिकली ना, बहुत बड़ा कंजूस है ना। सो ये जो पर्सन है ये भी यही कर रहा है ना, ये एक मीन स्पिरिटेड पर्सन है जो दुनिया में अपना जो टैलेंट है, जो उनका उनका ब्यूटी है वो बांटना नहीं चाहता है ना। ये एक्ट ऐसे कर रहा है जिसके साथ इसके पास कुछ है ही नहीं, जबकि इसके पास इतना सब कुछ ब्यूटी है, बट फिर भी ये निगर्डिंग कर रहा है, फिर भी एक माइजरली पर्सन की तरह बिहेव कर रहा है ना, जैसे कि इसको इसके पास कुछ है ही नहीं है ना। इसे बांट देना चाहिए बिकॉज इसके पास तो अबंडेंस है। अब आते हैं लास्ट दो वर्ड में ना, तो इस पॉइंट तक poet ने इनफ बोल दिया, तो फाइनली वो एक एडवाइस देते हैं। ही इज़ लाइक Pity the world, you know, कि आप वर्ल्ड के ऊपर दया कीजिए, जो हमारी धरती है उसके ऊपर आप दया कीजिए। और एल्स दिस ग्लटन बी, देखिए ग्लटन एक ऐसा पर्सन होता है जो बहुत खाता है ना, हु इज़ लाइक एक्सेसिव खाना खाता है ना, एक सिन भी है। सो और else this glutton be to eat the world's due by the grave and the, है ना। देखिए जो ग्रेव है ना, ग्रेव मतलब जहाँ पे आप अंत में सोने वाले हो, आपके मरण के बाद आप ग्रेव में मिल, लाइक ग्रेव में रहोगे ना, आपका कब्र। तो जो आपका कब्र है, है आपका जो एंडिंग प्लेस है, वो एक ग्लटन है बेसिकली, है ना, बिकॉज वो आपकी सारी ब्यूटी खा जाएगा, है ना। उसका तो काम ही यही है, मरने के बाद आपकी आपकी जितनी भी ब्यूटी रही, आपकी जितने भी वर्च्यूज़ रहे, क्या फ़र्क पड़ता है ना, बिकॉज एक बार आप मर गए तो आप मर गए, ख़त्म, है ना। तो वो जो ग्रेव है वो सब कुछ खा जाएगा, आपका सारा का सारा जो ब्यूटी है वो खा जाएगा। वो इतना बड़ा ग्लटन है, वो इतना बड़ा पेटू है ना। और उसी की तरह आप भी वही हो, है ना, आप भी वही कर रहे हो, आप भी ग्लटन की तरह ही काम कर रहे हो, बिकॉज आप जो है अपनी ब्यूटी खुद ही खा रहे हो, है ना, आप उसको दुनिया में बांट नहीं रहे। तो ये रहा हमारा जो पूरा poem है, पूरा Sonnet है, william shakespeare ने लिखा है, है ना। आयम्बिक पेंटामीटर में ये है, Sonnet फॉर्म में है, फोर्टी लाइन्स, फोर्टीन लाइन्स इसमें, और इसे procreation sonnet कहा जाता है ना। वन से लेकर सेवनटीन को procreation sonnet कहा जाता है। ये फर्स्ट है, है ना। एटीन्थ आपको ऑलरेडी चैनल पे मिल जाएगा, है ना। और इसका जो नाम है वो है from fairest creatures we desire increase. I hope कि आपको पूरा समझ में आया होगा। Thank you for watching. हम ये एंड करते हैं इस पॉइंट पे।